हिंदुस्तान में ये नहीं बोला गया है कि औरंग जेब गुरु गोवित सिंग के चार बच्चों का कातिल भी था औरंग जेब के ओपर स्कूल के अंदर बुक्स के अंदर चैप्टर्स होते हैं मगर नथु राम गोट से के ओपर स्कूल के अंदर चैप्टर्स नहीं होते तो ये कहां का गोगलापन है आप अखबर औरंग जेब टीपू सुल्तान को ग्लोरिफाइ करते हैं जिन्होंने कितने इनोसेंट हिंदूस को मारा उनका धर्म परिवर्तन किया मगर आप उनके ओपर चैप्टर्स रखते हैं स्कूल के अंदर मगर आप नथु राम गोट से के ओपर चैप्टर्स नहीं रखते नथु राम गोट से को लगा कि मात्मा गांदी यानि मोहंदास करमचन गांदी ये पार्टिशन ये पटवारे को रोक सकता था मगर उन्होंने नहीं रोका, इसलिए उन्होंने उनका कत्ल गिया एक हिंदू ने दूसरे हिंदू को मारा, क्योंकि उसको लगा कि वो हिंदू, बाकी हिंदू को खतम कर देगा क्यों? क्योंकि वो मुसल्मानों को दिखाना चाहता है कि वो प्रो मुसलिम है मुसल्मानों की जब population 9 करोड थी तब उनको एक देश दे दिया उसके बावजूद भी हिंदूओं को मरना पड़ा क्यों क्यों की बटवारा हुआ हम सबको पता है कि महत्मा गांधी को किसने मारा मगर शायद ही हमको पता होगा कि गुरु गोविन सिख के बच्चों को किसने मारा ये इसलिए है क्योंकि हमारे देश भारत के अंदर selective information impart की जाती है in schools and colleges जी हाँ ये information वैसी information होती है जहाँ पे टीपू सुल्तान को इंडियन हीरो कहा जाता है और महराना प्रताव या चत्रपती शिवाजी महराज के बारे में हमको गुगल पे सर्च करना पड़ता है हम सबको पता है कि नतुराम गोट से एक हिंदू ब्रामिन थे एक मराथी हिंदू ब्रामिन थे जिनों ने मोहंदास करमचंद गांधी को मारा जो एक हिंदू थे एक हिंदू ने दूसरे हिंदू को मारा मगर क्यों मारा क्योंकि वो हिंदू समझता था कि महत्मा गांधी की thought process या ideology जो हो चुकी थी over the period of years वो anti-हिंदू थी जी हाँ अगर आप नतुराम गोटसे की speech सुनते हैं जो उन्होंने दी थी in the courtroom when he was sentenced to death तब उन्होंने कहा था और वो speech online है Google में है Wikipedia में है और आप सबको वो speech सुननी चाहिए जो सही माइने में हिंदू है मैं obviously सही माइने में हिंदू की बात कर रही हूँ उनको पता है कि नतुराम गोटसे ने महात्मा गांदी यानि मोहंदास करमचत गांदी को क्यों मारा देखिए किसी को मारना कानून को अपने हाथ में लेना गलत है और मैं उस बात को advocate नहीं करती हूँ नतुराम गोटसे को उसकी सजा मिली उनको फासी दी गई मगर नतुराम गोटसे ने महात्मा गांदी यानि मोहंदास करमचत गांदी को क्यों मारा एक हिंदू ने दूसरे हिंदू को क्यों मारा ये जानना बहुत जरूरी है आज के टाइम पे कि हमारे देश भारत में हिंदूस्तान में बहुत जादा हिंदू है जो obviously secularism का नारा चीकते हैं जिनको ये भी नहीं पता कि उनका इतिहास क्या है ये obviously convert है या वो इतने बिक गए है या इनके अंदर इमान धरम है ही नहीं अपने धरम के प्रती ये सिरफ अपना फाइदा द देखते हैं अपनी सब्ता का फाइदा देखते हैं मैं इतना ही कहना चाती हूँ क्यों क्योंकि मैं कोई political party से नहीं हूँ मैं नथुराम गोट से के thought process को समझने की कोशिश करती हूँ क्यों क्योंकि मैं भी एक हिंदू हूँ उन्होंने अपनी speech में कहा कि महत्मा गांधी या शक्ती थी so this is what Mohandas Karamchad Gandhi did which was wrong according to me Mohandas Karamchad Gandhi could have prevented the partition of भारत नेरू को प्रधान मंत्री बनना था जी हां पंडित नेरू को प्रधान मंत्री बनना था जो अपने आपको हिंदू कहलाते थे दूसरी तरफ महबद अली जिन्ना को प्रधान मंत्री के बनना था जो अपने आपको कटर मुस्लिम कहते थे दोनों को प्रधान मंत्री बनना था इसलिए भारत के दो टुकडे हुए एक को हिंदूस्तान का प्रधान मंत्री बनाया गया दूसरे को पाकिस्तान का प्रधान मंत्री बनाया गया मगर वो पटवारे में 10 लाग से उपर लोगों की हत्या हुई वो नानी भी पाकिस्तान से भाग कर आई थी अपना घर व्यापार पैसा सब कुछ छोड़ के क्यूं क्यूंकि बटवारे में उनको पाकिस्तान यानि मुस्लिम डॉमिनेटेड इसलामिक कंड्री में नहीं रहना था तो जिस तरह से मेरी नानी भाग कर पाकिस्तान से आई थी बटवारे के टाइम पे उस तरह से बहुत सारे लोग अपना घर व्यापार छोड़ के भाग कर आए थे अपनी जान बचाने के लिए कुछ लोग जो अपनी जान नहीं बचा पाए वो मर गए तो उनकी मौत का जिमेदार कौन है आप सबको पता है कि मोहंदास करमचंद गांधी को किसने मारा मगर वो दंगे में जो 1947 में हुए थे जिसमें इनोसेंट हिंदू, मुस्लिम, सिक, इसाई मरे थे उनकी देथ का र इन राइट ताट ब्रोक आओ दूट पारिशन आफ नाइटीन फॉटिसेवन कुछ जवाब है आपके पास विकास हम सब को आंसर पता है मगर हम सब यह आंसर जोर के खुल जोर से खुल कर नहीं बोल सकते हम सब सिर्फ अब तक यहीं सीके हैं कि आप चिला चिला कर बोलो कि इंडिया एक सेक्यूलर कंट्री है मगर आप और मैं इस बारे में जोर से नहीं बोलेंगे कि हूँ वस रिस्पॉंसिबल फॉर्ट किलिंग अफ नियरली 10 थाउजन इंडियन दू दू पार्ट इंटू हिंदूस्तान और पाकिस्तान इन 1947 हम सब को इसका आंसर पता है मगर इसके बावजूद हम जोर से वो नाम नहीं लेंगे नत्थु रामगोट से को लगा कि मात्मा गांदी यानि मोहंदास करमचन गांदी ये पार्टिशन ये पटवारे को रोक सकता था मगर उन्होंने नहीं रोका इसलिए उन्होंने उनका कत्ल किया एक हिंदू ने दूसरे हिंदू को मारा क्योंकि उसको लगा कि वो हिंदू बाकी हिंदूओ को खतम कर देगा क्यों क्योंकि वो मुसल्मानों को दिखाना चाहता है कि वो प्रो मुसलिम है मुसल्मानों की जब population 9 करोड थी तब उनको एक देश दे दिया उसके बावजूद भी हिंदूओं को मरना पड़ा क्यों क्योंकि बटवारा हुआ तो this is the thought process that we need to understand मैं महत्मा गांदी जी की respect करूँगी क्योंकि मुझे बोला गया है कि मुझे उनकी respect करनी है क्योंकि वो father of the nation है और अगर मैं उनकी respect नहीं करूँगी तो ये against the law होगा मैं महत्मा गांदी जी की respect करती हूँ मगर मेरी opinion में मेरे सोच के हिसाब से मैं नथुराम गोड़से की भी respect करती हूँ क्योंकि नथुराम गोड़से ने अपना नाम अपना परिवार अपनी पूरे सातों पुष्टियों को line पे लगा दिया by killing Mohandas Karamchand Gandhi जी हां कोई खुलकर नहीं बोलता कि I am a fan of नथुराम गोड़से चाहे वो हिंदु क्यों नहीं हो कि औरंग जेब गुरुगोवित सिंग के चार बच्चों का कातिल भी था औरंग जेब के ओपर schools के अंदर books के अंदर chapters होते हैं मगर नथुराम गोड़से के ओपर schools के अंदर chapters नहीं होते तो ये कहां का दोगलापन है आप अखबर औरंग जेब टीमू सुल्तान को glorify करते हैं जिन्होंने कितने innocent Hindus को मारा उनका धर्म परिवतन किया मगर आप उनके ओपर chapters रखते हैं schools के अंदर मगर आप नथुराम गोड़से के ओपर chapter नहीं रखते जो एक भ्रामिट मराटी हिंदू था जिसने हिंदूों को बचाने के लिए अपनी सोच के हिसाब से जो सोच गलत थी क्योंकि आपके पास कोई right नहीं है किसी दूसरे इंसान को मारने का तो प्लीज मेरी बात को तोड़ना मडोडना नहीं मगर उनके बारे में कोई इंफरमेशन क्यों नहीं दी जाती हमारे हिस्ट्री के बुक्स के अंदर अगर हमारी हिस्ट्री के बुक्स के अंदर इंवेडर्स, मुगल इंवेडर्स औरंजेव, अकवर यूनो टीपू सुल्तान के उपर चैक्टर्स लिखे जाते हैं जो क्राजिस्थान क्योंकि Congress is in power there, वीर सावर कर का Memorial, मनी शंकर अयर करके कोई Congress का politician है उसने निकाल दिया था from Undaman, from the cellular jail in Undaman, so यह उनकी सोच है, Congress just wants to glorify Gandhi because they feel that the Gandhi surname, that surname which they have been using since 70 years, वो सर्नेम से वो हमारे को जितना हो सकेंगे, लूटेंगे, महात्मा गांधी ने तो हमारे लिए बहुत कुछ की करने की कोशिश की थी, मगर शायद उनके decisions कभी-कभी गलत हो गए, क्योंकि after all वो एक इनसान थे, मगर Congress ने जिस हिसाब से हमारे साथ half information share करी है, 70 साल से वो गलत है, if you have glorified killers like Aurangzeb, Tepu Sultan and Akbar and all these people, then why have you not glorified Nathuram Goatse, if you are calling Nathuram Goatse a killer, then you need to call Aurangzeb also a killer, because what is fair for one person has to be fair for another person, that's all I want to say, अगर साधवी प्रग्या तो लगता है कि Nathuram Goatse एक देश भक थे, तो वो उनकी सोच है, और उनको अपनी सोच रखने का right है, because we live in Republic of India and everybody has a thought and we all have a right to share our thought, आप उनकी सोच से सहमत रखे या ना रखे, यह आपकी problem है, मगर उनको अपनी सोच रखने का हाख है, जैसे बर्खा अंटी, the most fraud journalist in India, calls Hemant Karkare a hero, that Hemant Karkare, whom Sadhya, whom Sadhvi Pragya says that he used to torture her, he used to show her porn and he tortured her to such an extent that she can't even walk now, so to that Barakha Dutt, to that man, Barakha Dutt calls a hero, so that shows her sanity, that shows her biased behavior as a journalist, she is not a journalist, she is just somebody who is a spokesperson for Congress and for Congress, if Hemant Karkare is good, she will call him a hero, she is not an unbiased journalist who, you know, shares information with the Indian audiences so that they can understand and decide for themselves what is right and what is wrong, जो Hemant Karkare को hero बोलता है, वो अगर अपनी opinion रख सकता है, तो Sadhvi Pragya भी नत्थो रामगोट से को देशभख बोल सकती है, क्योंकि वो उसकी opinion है, और आप अपनी opinion रखिए।